बड़ी खबर है, ईद अल अजहा के अवसर पर स्वीडन में मस्जिद के बाहर कुरान जलाए जाने का मामला सामने आया है। कुरान जलाने वाले ने पहले कुरान के पन्नों से अपने जूते साफ किए, फिर उसे अपने पैरों से उछाला। ऐसा करने से पहले युवक ने सरकार से अभिव्यक्ति की आजादी के तहत इजाजत ली थी। स्वीडन के स्टॉकहोम की एक मस्जिद के बाहर एक युवक ने कुरान जलाकर प्रदर्शन किया। इसके लिए युवक ने स्वीडन सरकार से परमिशन ली थी। ये इजाजत अभिव्यक्ति की आजादी के तहत एक दिन के प्रदर्शन के लिए दी गई थी। इस प्रदर्शन में सिर्फ एक व्यक्ति ही अपने मित्र के साथ नजर आया। बताया गया है कि प्रदर्शन कर रहे इस शख्स ने पहले कुरान के कुछ पन्नों को फाड़कर उससे अपने जूते पोंछे और फिर उसमें मांस का टुकड़ा रखकर आग लगा दी और स्वीडन का झंडा भी लहराया। प्रोटेस्ट देख रहे 200 लोगों में से कुछ उसके पक्ष में तो कुछ उसके विरोध में नारे लगा रहे थे। स्वीडन के प्रधानमंत्री उल्फ क्रिस्टन ने कहा कि इस तरह का विरोध प्रदर्शन कानून के दायरे में आता है, लेकिन फिर भी ये सही नहीं है। मामले में क्या कार्रवाई की जाएगी ये पुलिस ही तय करेगी। प्रदर्शन के बाद पुलिस ने उस व्यक्ति के खिलाफ एक धर्म को टारगेट करने का केस दर्ज कर लिया है। इससे पहले साल की शुरुआत में भी स्वीडन में तुर्कियों की एम्बेसी के बाहर कुछ लोगों ने प्रदर्शन किया था और कुरान जला दी थी।
वो खबरें जो आपके काम की है।
वो खबरें जो आपके लिए जरूरी है।
हर आम और खास से जुड़े मसले।
हर मसले का सटीक विश्लेषण।
हम करते हैं सत्य का अन्वेषण। दखल न्यूज़।
आपके हक में।
आप देख रहे हैं दखल न्यूज।